दोस्तों, अगर आपके आधार कार्ड में आपकी Date of Birth गलत है तो अगर आप उसे चेंज करना चाहते हैं या फिर अपडेट करना चाहते हैं घर बैठे ऑनलाइन, तो आज की इस video में मैं आपको बताने वाला हूं कि 2022 में आप कैसे आधार कार्ड में अपनी Date of Birth change कर सकते हैं या फिर अपडेट कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, अपने आधार कार्ड में Date of Birth change करने के लिए या फिर अपडेट करने के लिए आपको आधार कार्ड की ऑफिशियल साइट पे आ जाना है। इस वेबसाइट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। Then उसके बाद आपको यहाँ पे लॉगिन का ऑप्शन मिलेगा, आपको सिंपल लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। Then उसके बाद आपको यहाँ पे अपना आधार नंबर एंटर करना है, जिसमें भी आप अपनी Date of Birth update करना चाहते हैं। आधार नंबर एंटर करने के बाद आपको यहाँ पे कैप्चा कोड देखने को मिलेगा, आपको यहाँ पे कैप्चा कोड एंटर कर देना है और सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो जो भी आधार नंबर आप एंटर करेंगे उस आधार नंबर से जो भी मोबाइल नंबर लिंक्ड होगा उस पर एक ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पे एंटर कर देना है और लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और आप यहाँ पे लॉगिन हो जाएंगे। आपको यहाँ पे प्रोफाइल लोगो देखने को मिलेगा, तो आपका आधार कार्ड आपको देखने को मिल जाएगा, आपकी Date of Birth, आपका नेम एंड आपका आधार नंबर एंड यहाँ पे फ्लिप आधार कार्ड करके आप अपना एड्रेस भी चेक कर सकते हैं। सो, उसी के साथ आपको यहाँ पे बहुत सारी सर्विसेज देखने को मिल जाती हैं। तो आप अपनी Date of Birth को अपडेट या फिर चेंज करना चाहते हैं, उसके लिए आपको यहाँ पे अपडेट आधार ऑनलाइन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे जो है आपको नेक्स्ट ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपको simple proceed to update Aadhaar के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सो, आपके सामने बहुत सारे ऑप्शंस यहाँ पे आ जाएंगे, name, date of birth, gender, address. तो यहाँ पे जो है आप नेम चेंज कर सकते हैं, वो आप लाइफ में ओनली 2 बार अपडेट कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। और Date of Birth आप लाइफ में एक बार चेंज कर सकते हैं, अपडेट कर सकते हैं, एंड जेंडर भी एक बार अपडेट या फिर चेंज कर सकते हैं। सो गाइस, हम यहाँ पे Date of Birth change करने वाले हैं, तो यहाँ पे हमें एक ही बार ऑप्शन मिलता है ऑनलाइन चेंज करने का। तो सिंपल जो है हम यहाँ पे इसे सेलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद प्रोसीड टू अपडेट आधार के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। Then उसके बाद करंट डिटेल्स हमें देखने को मिल जाएगी कि करंट Date of Birth हमारी क्या है। Then उसके बाद हमें यहाँ पे नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे हमारे सामने new date of birth to be updated का ऑप्शन आएगा। हम सिंपल यहाँ पे इस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हमारे सामने कैलेंडर ओपन हो जाएगा। हम यहाँ पे जो भी Date of Birth update करना चाहते हैं वो हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। जैसा कि हम यहाँ पे ईयर सेलेक्ट कर लेते हैं और उसके बाद हमें यहाँ पे मंथ सेलेक्ट कर लेना है। Then उसके बाद आपको डेट सेलेक्ट कर लेनी है और यहाँ पे जो है आपको चेक कर लेना है क्या आप यही Date of Birth रखना चाहते हैं। तो यहाँ पे ये Date of Birth आपको चेक करने के बाद नीचे यहाँ पे आपको select valid supporting document type का ऑप्शन मिलेगा। आप इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो है आपको प्रूफ के लिए अपना कोई एक सर्टिफिकेट देना होगा, जैसे कि बर्थ सर्टिफिकेट या फिर सर्टिफिकेट आप DOB from state central government authority. और भी आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं, जैसे कि आप अपना पैन कार्ड दे सकते हैं, पासपोर्ट दे सकते हैं, या फिर आप जो है अपना स्कूल का भी कोई सर्टिफिकेट दे सकते हैं।
सो, जैसा कि हम यहाँ पे स्कूल का सर्टिफिकेट देना चाहते हैं तो सिंपल हम यहाँ पे इसे सेलेक्ट कर लेंगे। देन उसके बाद जो है हमारे सामने ओके का ऑप्शन आएगा। हम सिंपल यहाँ पे ओके के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो है हमें नीचे ऑप्शन देखने को मिलेगा view details and upload document. तो हमें जो है अपना यहाँ पे डॉक्यूमेंट जो है वो अपलोड करना है। सिंपल हम यहाँ पे इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे कंटिन्यू टू अपलोड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। सो यहाँ पे आपको अपना डॉक्यूमेंट जो है वो सेलेक्ट कर लेना है। सो गाइज आपकी जो फोटो है वो यहाँ पे J P E G, P N G या फिर पीडीएफ फाइल में होनी चाहिए। जैसे ही यहाँ पे 100% अपलोड हो जाए देन उसके बाद आपको नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और उसके बाद आपके सामने इस तरीके का पॉपअप आएगा। आपको यहाँ पे पूछा जाएगा are you sure you want to change your date of birth, और आपकी डेट ऑफ बर्थ जो आप चेंज करना चाहते हैं वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। आपको सिंपल यहाँ पे इसे चेक कर लेना है क्या आप यही डेट ऑफ बर्थ अपनी अपडेट करना चाहते हैं अपने आधार कार्ड में। देन उसके बाद आपको ओके के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। ओके के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद जो है आपको यहाँ पे प्रीव्यू का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको जो है सिंपल यहाँ पे इन्हें टिक कर देना है। आपको कंफर्म कर लेना है कि जो भी आप यहाँ पे इंफॉर्मेशन दे रहे हैं वो करेक्ट है। देन उसके बाद आपको नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। देन उसके बाद आपको यहाँ पे फिफ्टी रुपीज़ की पेमेंट करनी होगी। सो उसके लिए जो है आपको यहाँ पे नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे जो है आपको इसे टिक कर देना है और मेक पेमेंट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सो आपको यहाँ पे पेमेंट करने के बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। आप credit card, debit card, wallet, net banking, Paytm से यहाँ पे पेमेंट कर सकते हैं फिफ्टी रुपीज़ की। सो वॉलेट में आप जाएंगे तो आप जो है यहाँ पे Airtel money, Freecharge, pay later, MobiKwik, Ola money, Paytm, PhonePe, Yes Pay wallet से आप पेमेंट कर सकते हैं। सो हम यहाँ पे पेटीएम को सेलेक्ट कर लेते हैं और जैसे ही यहाँ पे पेमेंट हो जाती है तो आपको कुछ सेकंड यहाँ पे वेट करना है और आपके सामने इस तरीके का पेज आ जाएगा। आपकी यहाँ पे पेमेंट जो है वो सक्सेसफुल जैसे ही हो जाएगी तो आपको यहाँ पे एक्नॉलेजमेंट डाउनलोड करने का भी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आप यहाँ पे इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। देन उसके बाद जो है आपको यहाँ पे गो टू डैशबोर्ड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सो आपके सामने यहाँ पे होम पेज आ जाएगा। सो यहाँ पे जो है आपकी रिक्वेस्ट चली गई है। इसके बाद आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो आपके आधार कार्ड में अपडेट हो जाएगी। तो अपनी डेट ऑफ बर्थ अपडेट करने की जो भी आपने रिक्वेस्ट करी है उसे अगर आप चेक करना चाहते हैं तो इसके लिए आप इसी पेज पे आएंगे और नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको जो है यहाँ पे देखने को मिल जाएगा आधार अपडेट एंड यहाँ पे जो है आपको वेरिफिकेशन स्टेज देखने को मिल जाएगी कि अभी आपका प्रोसेस जो है वो कहाँ तक पहुंचा है। सो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हैं वेरिफिकेशन स्टेज, वैलिडेशन स्टेज और जैसे कंप्लीटेड हो जाएगा तो आपके आधार कार्ड में जो है आपकी डेट ऑफ बर्थ अपडेट हो गई होगी। सो गाइज इस तरीके से आप अपने आधार कार्ड में अपनी डेट ऑफ बर्थ चेंज कर सकते हैं, अपडेट कर सकते हैं। आई होप कि पूरा प्रोसेस आपको समझ में आ गया होगा। लेकिन अगर फिर भी आपका कोई क्वेश्चन हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.